अलाब उलेकुम वेल्कम बेर दोरांतर विलोग अभी तक्रीबन सुछा के चार बज रहे हैं और हमके मेरी ने खुल रही तो हम जा रहे हैं आज बाचोड तो भी मुंसे तरह बोला भी नहीं जा रहा है तो भी सबसे बहुत नीचे उतरते हैं फिस से रक्षा लेते हैं के साथ होने जाना है बाचोड पहुंचे गया हुझी मैं अंदेरा फूल है यह गाडियों का स्टैंड है जहां पर बड़ी गाडियां च्छोटी गाडियां खड़ी होती हैं तो हमारा मजदा भी हैं कहीं लगए तो भी वो मजदा निकालता है तो फिर हम अपने आगे का आगे यह वाला मारा मजदा जी यह जो कि दो पीछे से लाइट मार रहा है तो इस मजदे में आज हमने सफर करना और हमने जाना है बाचोड सफर हमने बना स्टार्ट कर दिया है तो वीडियो इस तरह बीरेगी और अभी नहीं निकला तो यह देखें मजदे में मैं बैठा हूँ यह खान साब मुझे बता रहे हैं कि यह कुम सा रओ है यह तर्रजय वर्सिक रोड है तो वर्सी करोड में अच्या जारहे है ठीक हो गया प्रूम्हे का बूतरचुंग ले जी एक पूतर चोंक है तो इससे हम होते हुए सिदा वर्षी क्रोडर वर्षी क्रोडर से फिर खूमत की तरह हम जाएंगे सफर की दुआ हमने नहीं पड़ी तो सफर की दुआ पढ़ लेते हैं सुभान लाजी सखार अला ना खाजा तो भी रास्ते में हमने रुकना भी है नमाज भी पढ़नी है यह मजदे में बैठे हुए है तो अभी दिन बिल्बुली निकला काज का आपको दिखाते हैं बाचोड का रास्ता के मजदे में किस तरह का हमारा रास्ता बुजरत है लें जी अभी हम रुके हैं ट्राफिक थोड़ी सी ज्याम हो रही है यह बड़े बड़े पत्थर लेके ट्राक आ रहा है और इस तरह भी एक ट्राक है और हमारा मजदा भी पीछे खड़ावाया बिल्बुल सिंगर रोड है दो पीदे हैं कि अटीक रही आ रहला है बोल्प भी थ्याम हो फुच कहिसे बड़े आ इसाथा जू обязत है तो कि यह जाग्से बड़ मारीघरा का कुछम दोड़ाउ पार स्से हो इसे बड़्से की है झाल पत्पोबुबुल वाल शीजर वाला, तीज वस्मोफ कि शागत हैं? भी नहींद, वैंज लगाए, बिलेगा दो दी इंट्रा कुजर गई है यह दर एक्षा मंडी लग देगा पिर नहीं हो देगा नो तक मंडी इसका के चीज का तो गिदर लगता है पत्थर का मंडी यह फिर कलाने है यह उमने चेपिये हैं आप यह बस पिर जब 10-11 तक आ गए ना गाड़ी आप तो फिर यह दर मंडी पिर उसके बाद नहीं है इसके बाद नहीं है इसके स्पीड मारते हैं यह बिल्कुल सिंगल सा रोड है दोनों तरफ से टूटा वह तो दो ट्रफ का गुजरना बड़ा मुशकल होता है तो फिर भी गुजारा कर रही है तो प्र बाच वड़ दिला तो शुरू हो गया था दिन इक लाया कि यह टोटली पहाड़ी लाक है कि यहां से हम उपर आए हैं कि अब हम पहाड़ी उपर चाड़ रहे हैं कि यह बाजोड भी तक्रीबन पहाड़ कि दरम्यान ही तो भी हम पहाड़ उपर चड़ रहे हैं और यह इस तरह के पंथर लेके जो ट्राक आ रहे हैं यह मेरा आस्टे में बहुत ढदा मिलेंगे यह वही पत्थर है जो हम घर में इस्तेमाल करते हैं जिसकी चीप से बनती है या वो टाइल पत्थर जिसे कहते हैं और बड़ी खतरना किसम की पहाड़ियां चड़ते हुए हम अपनी मंजिल की तरफ रहाद हुआ है अपनी मंजिल की तरफ रहाद हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है जिस्वा स्ट हूस्पिटल डूंड रहा हुआ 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 है है यहां पर थोड़ा इंतजार करेंगे को कि सरकारी टाइम शुरू होता है अट बजए यह इस्पताल है यह बॉर्ड लगावाई यह आगर अस्पताल आएगा वो बेरियर के पास वो बेरियर के पास अंदर जाने दें काटी लेकिन अभी तक बंदा कोई नहीं आया तो यह मेरे साइड ड्राइवर है नाम क्या आपका मौम्मद अयूब साब तो अभी हम जा रहे हैं चाय पीने एक चाय का कप अपने पहले भी पिया था तो एक काप और पी लेते हैं तो अभी हम चाय पीने जा रहे हैं तो आप पर रोड भी दिखाता हूँ अब आगे जो रोड हमारा वो तकरीबन साफ रोड है यह बिल्कुल सीदा बाजोड जाता है यहां से तकरीबन सतर किलो मेंटर है बाजोड और इस तरफ से हम आए हैं बिल्कुल साफ रोड है और यह दोनों तरफ पहाड ही पहाड हलका हलका सा सूरज निकलना शुरू हो गया है बड़ा अच्छा वियू हुए है मौमद से फ्री हो गए है तो भी हम जा रहे हैं बाजोड की तरफ उम्मीद तो है चागे रोड साफ होगा ये मौमद शहर है छोटा से शहर है यह जंसी है इक तो भी हम बाजोड की तरफ जा रहे है यहां पर हमारा काम ओ गया सब्लाई दे दिए तगरीबन हमें ग्यांटक लगेगा बाजोर पहुंचने में यहां से है तक सतर किलो मेटर के राउंड अबाउट है कि अबाउबन है झाल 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 झाल